आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ A question is Which of the following resonating structure is correct for given compound? हमें ये compound दियो और हमें बताना है कि इसके लिए कौन सा given resonating structure correct है, ठीक है? तो इसके हम सारे resonating structure बना लेते हैं यहाँ पर अगर हम इसके सारे resonating structure बनाएंगे तो वो कुछ इस तरीके का दिखेगा resonance होता है, resonance हमारा delocalization of electrons होता है ठीक है, अगर हम इसके सारे resonating structures बनाएंगे तो इस type के हैंगे मैं बना के दिखाते हूँ यहाँ पर यह हमारे double bonds है, aromatic ring है हमारी अगर यह चीज हमारी जा रही है यहाँ पर यह चीज अगर हमारी यहाँ पर जा रही है तो इसका जो resonating structure होगा तो वो कुछ इस तरीके का बनेगा यहाँ पर positive charge आ गया और यहाँ पर आ गया हमारा negative charge ठीक है, क्योंकि जो यह double bond था यहाँ पर shift होगया और यह हमारे double bonds as it is है उसके बाद क्या होगा, यह वाला जब यहाँ पर चला जाएगा तो जब यह electrons यहाँ पर आएंगे तो यह चीज़ shift होगी इस atom पर तो इसका जब हम बनाएंगे यह हमारी ring बनी है ठीक है, यहाँ पर अभी भी हमारा positive charge है यहाँ पर आगे हमारा negative charge, यह double bond आ गया था यहाँ पर हमारा double bond है, यहाँ पर double bond था, double bond और double bond उसके बाद यह जो negative charge इस carbon पर located है, यह negative charge हमारा यहाँ पर आ जाएगा ठीक है, तो यह हमारा जब इस carbon पर आ जाएगा, तो यह चीज़ shift होगी हमारी इधर चली जाएगी तो इसका जो next resonating structure बनेगा, वो इस type का बनेगा positive, double bonds, यहाँ पर आ गया, double bond, यह इधर चला गया था, तो यहाँ पर आएगा negative charge इन यह चीज़ ऐसी है, ठीक है, तो सेम जीज़ होगी, फिर यह चीज़ यहाँ चली जाएगी, यह negative charge यहाँ आ जाएगा, तो एक और हमारा double bond, sorry, resonating structure में मिल जाएगा यहाँ पर, negative charge हमारा यहाँ पर आया है, positive charge यहाँ पर आया है, double bond, double bond, यहाँ पर double bond आ गया, यह double bond था, negative charge, double bond, यहाँ पर double bond था, ठीक है, फिर यह चीज़ जब यहाँ पर shift होगी, तो यह negative charge हमारा इस carbon atom पे आ जाएगा तो इसको अगर हम show करेंगे तो next structure हमें यह वाला मिलेगा यह हमारी ring है aromatic इस aromatic ring को positive charge हमारा यहाँ पे था double bonds हमारे यहाँ पे लगे हुए थे चीग है यह वाला हमारा इधर shift हो गया था यहाँ पे double bond आएगा इस पे negative charge आ गया था next क्या होगा next यह चीज़ जब यहाँ पे होगी तो यह वाला फिर से इस carbon पे negative charge आ जाएगा ठीक है इस carbon पे जब negative charge आएगा तो next structure जो हमें मिलेगा यह चीज़ यहाँ पे shift होगी तो यह वाला वापस से हमेंगा तो जू इस ring हमें मिलेगी वो कुछ इस type की मिलेगी यहाँ पे ठीक है यहाँ पे हमारा positive charge था double bonds हम बना ले रहे हैं यहाँ पे double bonds थे यहाँ पे आ गया हमारा फिर से negative charge इस वाले carbon atom पे यह हमने negative charge बनाया है double bonds हमारे यहाँ पे shift हो गए है ठीक है अब क्या होगा अब जब यह negative charge यहाँ पे shift होगा तो यह वालो जो double bond था यहाँ पे आज़े negative charge shift हो जाएगा और फिर यह negative charge यहाँ पे चला जाएगा तो यह positive charge हमारा neutralize हो जाएगा मैं इसका direct structure बना दे रही हूँ जो हमारा resultant structure आएगा वो कुछ इस तरीके का आएगा ठीक है यहाँ पे हमारे तीन double bonds आये हैं यहाँ पे positive charge में direct neutralize करके दिखा रही हूँ यहाँ पे shift हो गया यह वाला minus charge यहाँ पे है और यहाँ पे double bond था ठीक है तो यह हमारे resonating structures बने थे तो यह resonating structures कब बने थे जब हमारा यह वाला double bond था यह वाला यहाँ पे shift होगी तो इसके बाद क्या हो जाएगा यह हमारा structure है यह जो हमारा structure है इसमें क्या हुआ यह वाली रेंग वापस से इस carbon atom एटम पे shift हो जिए तो इस carbon atom पे जब minus charge आया है तो इस वाले पे क्या होगा positive charge आजएगा इस वाले पे जब हमारा positive charge यहां पर क्या था हमारा double bond था यहां पर double bond था यह तीन हमारे hazardous double bond थे ठीक है और इसके बाद अगर मैं direct shift करूं यह वाला यहां पर जाएगा जब यह वाला इस पर double bond आएगा तो यह negative charge यहां चला जाएगा ठीक है तो फिर basically हो क्या रएग जो negative charge है यह alternate carbon फे shift होता जा रहा है तो यह alternate carbon का structure था हमें वो मिल जाएगा ठीक है तो बेसिकली जब यहां पर positive charge यहां पर आएगा दिन वापस यहां पर हमें normal structure मिल जाएगा वापस से structure हमें मिल जाएगा तो basically हो क्या रहा है shifting of resonance हमें यह bonds मिलने alternate carbon पर shift हो ठीक है तो हमारे जो इन टैप के structure थे जो हमें starting में इसने बताया था कि इन में से कौन सा हमारा correct है इसके resonating structure के लिए तो यह वाला है यह वाला हमारा किससे मैंच हो रहा है first वाला जो हमारा था इस carbon पर negative charge इस पर positive charge हो हमारा इससे मैंच हो रहा है ठीक है तो first हम हमें मिल रहा है यहां पर यहां पर जब negative charge है तो यहां पर positive charge present होना चाहिए था तो यह चीज़ भी हमें मिल रही है जब यहां पर negative charge है यहां पर positive charge है ठीक है third structure है हमारा यहां पर positive charge है तो यहां पर negative charge होना चाहिए था तो last में जो हमने structure बनाया है यह इसके बाद यह negative charge यहाँ shift होगा यहाँ shift होगा तो जब यहाँ पर negative charge है यहाँ पर positive charge आएगा ठीक है तो हमें third structure भी मिल गया है तो basically first two or three हमें तीनों मिल रहे हैं तो इसका answer हो जाएगा fourth all of these यानि कि यह जो question दिया है इसका answer होगा fourth all of these Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स उपर